आखिर इंडिया को लेके चाइना के अंदर क्या पब्लिक सेंटिमेंट है, मतलब चाइनीज लोग इंडिया को किस तरीके से देखते हैं। रिसेंटली एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें यह पाया गया है कि चाइना की पॉपुलेशन के अंदर कहीं ना कहीं इंडिया को लेकर नेगेटिव बिजनेस सेंटिमेंट राइज हुआ है, जिसके कारण वो चाहते हैं कि इंडिया को चाइना के साथ या चाइना को इंडिया के साथ इकोनॉमिकली थोड़ा सा कम एंगेज करना चाहिए, चाइनीज कंपनी को इंडिया में कम इन्वेस्ट करना चाहिए और डेफिनेटली ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी तो सर्टेनली चाइना से इंडिया नहीं होना चाहिए। Hello aspirants, welcome to Chahalacademy. मेरा नाम है सुमित त्यागी। आज हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे इंडिया के अगेंस्ट जो एक सेंटिमेंट बढ़ रहा है चाइनीज पॉपुलेशन के अंदर, वो कैसे हमारे इकोनॉमिक रिलेशंस को, हमारे फ्यूचर में होने वाले इकोनॉमिक एंगेजमेंट को इन्फ्लुएंस कर सकता है और उससे बचने के लिए, उसको अवॉइड करने के लिए या उसको काउंटर करने के लिए इंडिया क्या क्या स्ट्रेटजी अपना सकता है। चलिए शुरू करते हैं। According to the news that has been covered, basically it is given that increasingly public sentiment seems to be rising in China against doing business with India. And अब हमें यह देखना है कि क्या एक्चुअली हुआ क्या और ऐसे कौन कौन से सेक्शंस हैं चाइना पब्लिक के अंदर, चाइनीज पॉपुलेशन के अंदर, जो इंडिया के अगेंस्ट एक सेंटिमेंट, जिसकी वजह से इंडिया के अगेंस्ट एक सेंटिमेंट राइज होता हुआ आपको चाइना के अंदर दिखता है। मूविंग ऑन, इससे पहले कि हम चाइना इंडिया इकोनॉमिक रिलेशन समझे, चाइनीज पर्सपेक्टिव समझें, चाइनीज पॉपुलेशन का पर्सपेक्टिव समझें, हम एक बार ट्रेड रिलेशन के ऊपर ध्यान डालते हैं, नजर डालते हैं। अगर डॉक्टर एस जयशंकर की माने तो रिसेंटली उन्होंने जेनेवा में एक प्लेटफॉर्म पर कहा था कि इंडिया और चाइना के बीच का जो रिलेशन है, जो ट्रेड रिलेशन है, वो काफी ज्यादा अनफेयर और अनबैलेंस्ड है। The reason being, India एक ओपन इकोनॉमी है, इंडिया चाइनीज कंपनी को फुल अथॉरिटी और फुल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है टू इन्वेस्ट इन इंडिया, लेकिन सेम अपॉर्चुनिटी इंडियन कंपनीज को चाइना के अंदर नहीं दी जाती है। चाइना एक क्लोज्ड इकोनॉमी है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी है, dominated by state oriented companies, dominated by export oriented companies, that too Chinese companies. तो कहीं ना कहीं इंडियन कंपनीज का उस मार्केट में एंटर करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है when it is compared to the fact that कि चाइनीज कंपनी इंडिया में इजीली इन्वेस्ट कर सकती है। इसलिए इस रिलेशन को काफी अनफेयर और अनफेवरेबल बोला भी गया है। लेकिन एक एंड पे हम बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं चाइना ज्यादा फायदा उठा रहा है, लेकिन दूसरे एंड पे चाइनीज पब्लिक का सेंटिमेंट जो है वो इंडिया को लेकर नेगेटिव होता जा रहा है और उनको ऐसा लगता है कि चाइना की, अगर चाइना इंडिया की मदद करता है तो कहीं ना कहीं वो अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रहा है और कहीं ना कहीं अपना ही नुकसान कर रहा है, बहुत economically, technologically as well as geopolitically.
अगर हम टोटल ट्रेड की बात करें, अभी हमारा इतना ज्यादा ट्रेड डेफिसिट है चाइना के साथ। अगर 2024 का डेटा देखा जाए तो लगभग 118 बिलियन डॉलर्स हमने इंपोर्ट किए हैं और लगभग 16 बिलियन डॉलर्स हमने एक्सपोर्ट किए हैं। तो लगभग 100 बिलियन डॉलर से ज्यादा को तो हमारे यहां ट्रेड डेफिसिट है। आसान भाषा में आपको चाइना को लगभग 100 बिलियन से ज्यादा पे करना पड़ता है अगर हम नेट ट्रेड की बात करें। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को कैलकुलेट करने के बाद अगर ओवरऑल वैल्यू देखी जाए तो काफी हद तक इंडिया के डेफिसिट में जाती है, इंडिया के फेवर में नहीं जाती है, चाइना के फेवर में जाती है। और उसके बावजूद आपको यह पर्सपेक्टिव देखने को मिलता है कि चाइनीज पर्सपेक्टिव में आप इंडिया को एज अ एनिमी और एज अ थ्रेट की तरह देखा जा रहा है इवन आफ्टर these numbers. तो सोचने की बात यह है कि आखिर ऐसा क्या है, ऐसी कौन कौन सी कंडीशंस हैं जिसकी वजह से चाइनीज पॉपुलेशन के अंदर ये सेंटिमेंट जगा और क्या क्या उसके इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स और टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट्स हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगर हम देखें कि इंडिया मेजरली क्या क्या इंपोर्ट करता है चाइना से, सी आपको समझने की जरूरत है कि चाइना के ऊपर हमारा इंपोर्ट रिलायंस बहुत ज्यादा है। बहुत सारी इंडियन इंडस्ट्रीज ऐसी हैं जो चाइना के ऊपर रिलाई करती हैं, चाइनीज इंपोर्ट पे रिलाई करती हैं। For example, we are known as the pharmacy of the world. हम जेनेरिक मेडिसिन बनाने के लिए जाने जाते हैं। उन जेनेरिक मेडिसिन के अंदर जो मेन कंपोनेंट होता है उसको हम बोलते हैं एपीआईज, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स या फिर बल्क ड्रग्स। ये वो एस्पेक्ट है उन मेडिसिन का जो थेरेप्यूटिक इफेक्ट देता है। मतलब अगर आप कहीं सर दर्द की गोली लेने जा रहे हैं तो जो सर दर्द को दूर करेगा वो एपीआई है, और इसकी 80% रिलायंस हमारी चाइनीज इंपोर्ट पे है। मतलब अगर एपीआई भारत में नहीं आए तो हमारी फार्मा इंडस्ट्री बंद हो जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स की बात करें, फॉर एग्जाम्पल आज की डेट में केवल Xiaomi और OnePlus जैसी कंपनीज, फोन की कंपनीज जो है वो लगभग 70% of the Indian phone market को कैप्चर करती हैं। अगर आप इसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स के साथ साथ हम सेमीकंडक्टर्स की बात करें, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज की बात करें, उसमें भी आपको काफी हद तक चाइना का डोमिनेंस देखने को मिलता है, इंडिया का इंपोर्ट डिपेंडेंस देखने को मिलता है। लेकिन अब हम इससे पहले कि हम ट्रेड एस्पेक्ट पे और आगे बात करें, चाइना के इन्वेस्टमेंट के रोल के बारे में बात करें, इससे पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि ऐसे क्या क्या एस्पेक्ट हैं जो पब्लिक सेंटिमेंट है चाइना के अंदर वो किस तरीके से देखने को मिलता है। सी, मीडिया पर्सपेक्टिव से आप एक्चुअल जो सेंटिमेंट है पब्लिक का वो वहां नहीं पहचान सकते। The reason being Chinese media completely state controlled है और वो इंडिया को काफी हद तक बैड लाइट में दिखाता है, नेगेटिव लाइट में दिखाता है, एज अ थ्रेट दिखाता है, एज एन अपोजिशन दिखाता है। तो जो उससे इंफ्लुएंस चाइनीज पॉपुलेशन है उसके अंदर एक नेगेटिविटी राइज होती हुई दिखती है, राइट। कहीं ना कहीं हमें देखने को मिल रहा है कि जो जियोपॉलिटिकल पोर्ट्रेयल्स हैं हमारे, जो जियोपॉलिटिकल टेंशंस चल रही हैं, चाहे वो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हो, चाहे वो साउथ चाइना सी में हमारा क्वाड बनाना हो, उसको मीडिया, चाइनीज मीडिया इस तरीके से रिप्रेजेंट करता है जैसे हम उनके लिए एक मेजर थ्रेट बन चुके हैं और उनकी ग्रोथ में एक मेजर थ्रेट बन चुके हैं, और उसका इन्फ्लुएंस काफी हद तक आपको चाइनीज पॉपुलेशन पर भी देखने को मिलता है। वैसे देखा जाए तो majority of the Chinese population में ऐसा कोई हेट या फिर कोई मेलाइस नहीं है उनके अंदर, कोई जेलेसी नहीं है, कोई एनवीनेस नहीं है, कोई एनवीएस नहीं है वो हमसे। लेकिन फिर भी कुछ certain section of Chinese population को ऐसा लगता है कि इंडिया का जो अलाइनमेंट है वेस्ट के साथ, either in the form of Quad जो साउथ इंडो पैसिफिक रीजन की बात करता है, वेस्ट एशिया में देखेंगे तो हम I2U2 की बात करते हैं, जिससे चाइनीज इन्फ्लुएंस वेस्ट एशिया में काफी हद तक कम होता हुआ दिखा। इस प्रेजेंट गवर्नमेंट की आप वेस्ट एशियन पॉलिसी देखोगे, सऊदी अरेबिया के साथ रिलेशन देखोगे, तो कहीं ना कहीं we initiated that aspect कि यूएस को हम कहीं ना कहीं ये कन्विंस करने में सक्षम रहे कि अगर आप मिडिल ईस्ट को, वेस्ट एशिया को छोड़ देते हैं तो उस वैक्यूम को कोई ना कोई तो ऑक्यूपाई करेगा, और वो ऑक्यूपाई करने वाला कौन होगा? चाइना। इसलिए आपको अभी भी एक्टिवली एंगेज करना चाहिए मिडिल ईस्ट में, और with along with India, along with initiatives like I2 and U2, US अपनी प्रेजेंस बनाए हुए हैं, जिसकी वजह से चाइना को स्पेस नहीं मिल पा रहा है मिडिल ईस्ट में अपने आप को स्प्रेड करने का। तो काफी हद तक मेजोरिटी ऑफ the population को एक हाई परसेप्शन है अबाउट it कि इंडिया वेस्ट के साथ जुड़ रहा है, डिफरेंट इनिशिएटिव स्टार्ट कर रहा है, और काफी हद तक ये किया जा रहा है जिससे चाइना के एक्सपेंशन को, चाइना की ग्रोथ को, चाइना के इन्फ्लुएंस को ग्लोबल ऑर्डर में कम किया जा सके। इस वजह से इंडिया को एज अ अपोजिशन कैंप में देखते हैं, चाइनीज कैंप में, ऑल्दो we are neighbours, इस वजह से लेकिन सेंटिमेंट्स आपको काफी हद तक नेगेटिव होते हुए दिखते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगर देखा जाए मीडिया पर्सपेक्टिव पूरी चीज नहीं बता पाती, लेकिन चाइना के अंदर सोशल मीडिया के ऊपर लोग काफी ज्यादा एक्टिव हैं, फ्रीली अपनी बात रख पाते हैं, इंडियन कंटेक्स्ट को रख पाते हैं, अपना थॉट प्रोसेस रख पाते हैं कि वो इंडियन कम्युनिटी को लेके क्या सोचते हैं। अगर वैसे देखा जाए, इनके सेंटिमेंट्स की बात की जाए, इनके बिलीफ की बात की जाए, हमारे बारे में इनके थॉट प्रोसेस की बात की जाए, तो वैसे आप देखोगे तो काफी हद तक ये हमें एडमायर करते हैं हमारे कल्चर के लिए, हमारी इकोनॉमिक प्रोग्रेस के लिए। जिस तरीके से हम एक बेसिकली एक फ्री एटीट्यूड में जीते हैं, एक हाईली ग्रिपलिंग पर्सपेक्टिव नहीं है हमारा। फॉर एग्जाम्पल चाइना के अंदर लेबर लॉज बहुत ज्यादा अच्छे नहीं है, तो they have to work very hard, लेकिन हमारे यहाँ एक एटीट्यूड जो है वो काफी ज्यादा फन वाला भी दिखता है, तो they are envious of course according to the social media aspects और according to the social media reports. इसके साथ साथ जो बॉलीवुड की पॉपुलैरिटी है चाइना के अंदर, चाहे वो मूवी दंगल की बात हो, चाहे वो थ्री इडियट्स की बात हो, चाहे वो बजरंगी भाईजान की बात हो, along with other movies of Aamir Khan as well, वो भी काफी हद तक देखने को मिलता है कि इंडिया का जो पोर्ट्रेयल है चाइना के अंदर वो काफी हैप्पी गो लकी एटीट्यूड वाला है, जो शायद चाइनीज को थोड़ा सा जेलस करता है, क्योंकि उनकी इकोनॉमी में उन्हें कंटिन्यूअसली वर्क करना पड़ता है, 12-12 आवर्स they work continuously, और लेबर लॉस का बहुत ज्यादा एस्पेक्ट है नहीं। इसलिए हम चाइना को यह भी बोलते हैं कि चाइना की कंजम्पशन कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि वहां वेजेस लेवल बहुत ज्यादा नहीं है। वेजेस लेवल बहुत ज्यादा नहीं है तो कहीं ना कहीं प्रोडक्शन कॉस्ट क्या हो जाती है, कम हो जाती है, जिससे एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन में चाइनीज प्रोडक्ट की जो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस है वो आपको बढ़ती हुई दिखती है। लेकिन ओवरऑल पर्सपेक्टिव देखा जाए तो एक जियोपॉलिटिकल एस्पेक्ट we are siding with the West, दूसरा पर्सपेक्टिव कि हम इकोनॉमिकली बहुत बेटर कर रहे हैं, काफी हद तक कंपीट कर रहे हैं चाइना के साथ। पर कैपिटा इनकम अभी हमारी कंपेरेबल नहीं है, लेकिन in near future we are going to be economic super power. We are right now the fastest growing major economy.
राइट। ओवरऑल अगर मैं बात करके चलूं पिछले साल की, तो अगर पूरी दुनिया ने ग्रो किया है तो उसमें से जो 17% ग्रोथ आई है वो केवल इंडिया से आई है। मतलब अगर पूरी दुनिया की इकोनॉमी में 100 रुपए जुड़े हैं तो उसमें से 70 रुपए का कंट्रीब्यूशन केवल इंडिया का है। आज से कुछ साल पहले सिमिलर कंट्रीब्यूशन आपको चाइना का देखने को मिलता था, लेकिन अब इंडिया उसे रिप्लेस कर चुका है। तो कहीं ना कहीं एक जेलेसी वाला फैक्टर भी पिक्चर में आ जाता है। हमारी फास्ट ग्रोथ से आपको एक एस्पेक्ट चेंज होता हुआ दिखता है, पब्लिक सेंटिमेंट चेंज होते हुए दिखते हैं वहां। अगर कंसर्न्स देखें इकोनॉमिक डीकपलिंग की, अब ये जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट बढ़ रहा है हमारा, कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि हमारा फायदा उनका नुकसान है। इस वजह से वो चाहते हैं कि कहीं ना कहीं चाइनीज इकोनॉमी को अपने आप को इंडियन इकोनॉमी से डीकपल करना चाहिए। डीकपल मतलब अलग करना चाहिए, किसी और डाइवर्सिफाई करना चाहिए फैक्टर्स को, अलग अलग जगह इन्वेस्ट करना चाहिए रेदर देन इन इंडिया। अब ये जो थॉट है, ये जो डीकपलिंग वाला थॉट है, इसका क्यों आया है? सबसे पहला एस्पेक्ट ये है, हमारा जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं वो एक बहुत मेन रीजन है, चाहे वो अरुणाचल के अंदर तवांग कंफ्लिक्ट हो, चाहे वो लद्दाख के अंदर गलवान कंफ्लिक्ट हो, या फिर वो पेंगोंग त्सो conflict, Doklam conflict in 2017, 2012-13 में आपको देपसांग वैली इशू देखने को मिला था। तो कंटिन्यूसली आपको बॉर्डर डिस्प्यूट चाइना के साथ देखने को मिलते हैं, जो भी काफी हद तक सेंटिमेंट्स को हर्ट करते हैं और इंपैक्ट करते हैं। वैसे प्योरली इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो एक जनरल पर्सपेक्टिव है कि चाइनीज कंपनी को इंडिया में हैरेस किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, रिसेंटली आपने मल्टीपल चाइनीज ऐप्स को बैन कर दिया है। IT act 2000 के अंदर हमारे पास एक सेक्शन है जिसे हम बोलते हैं सेक्शन 69A। तो नेशनल इंटरेस्ट में हम किसी टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट को डिस्कार्ड कर सकते हैं, और उसी सेक्शन 69A के अंडर इंडिया ने majority of the Chinese apps को बैन कर दिया था from the national security and from the sovereignty perspective and territorial integrity perspective. तो उसकी वजह से भी काफी हद तक आपको नेगेटिव सेंटीमेंट बढ़ता हुआ दिखा। दूसरा, चाइनीज कंपनीज डेफिनेटली अपना जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज हैं, cause of the labour perspective, we have skilled labour as well, India की तरफ शिफ्ट करेंगी। लेकिन किसी भी तरीके से चाइनीज पॉपुलेशन और चाइनीज जनता जो है वो ये नहीं चाहती है कि इस इन्वेस्टमेंट के साथ, इस मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी का शिफ्ट होने के साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर चाइना इंडिया की तरफ करे। मतलब आप इन्वेस्टमेंट करो, आप मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी बढ़ाओ, लेकिन किसी भी तरीके से न्यू टेक्नोलॉजी ट्रांसफर चाइना से इंडिया की तरफ आता हुआ नहीं दिखना चाहिए। इससे क्या होगा, इसका इंपैक्ट क्या देखने को मिल रहा है हमें, इसका जो रीजन है कि क्यों नहीं होना चाहिए टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफर। सर्टेनली हमारा यह भी पर्सपेक्टिव है कि अगर वो इकोनॉमिक ट्रांसफर करते हैं, टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफर करते हैं, तो कहीं ना कहीं उस टेक्नोलॉजी को हम उन्हीं के अगेंस्ट यूज करना शुरू कर देंगे। इसके बारे में हम थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम ये बोलते हैं कि उनका एक्सपेक्टेशन क्या है चाइनीज इकोनॉमी से, उनका एक्सपेक्टेशन क्या है चाइनीज गवर्नमेंट से। सबसे पहले वो ये बोल रहे हैं कि यार रेगुलेशन की जरूरत है, एक प्रॉपर रेगुलेशन की जरूरत है जिससे एक स्ट्रिक्टर कंट्रोल आ सके ओवरसीज इन्वेस्टमेंट के ऊपर, जिससे चाइनीज इंटरेस्ट को भी सेफगार्ड किया जा सके। मतलब अगर चाइना इन्वेस्ट कर भी रहा है तो कहीं ना कहीं वो फोरफ्रंट पे केवल अपने इंटरेस्ट को रखे, केवल इकोनॉमिक इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए अपने जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट ना भूल जाए, तो ये भी एक सेंटीमेंट राइज कर रहा है। दूसरा, rather than focusing on short term gains, आप शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी की जगह लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी की तरफ जाओ। आप दूर की सोचो कि आगे चल के India is going to be a threat, India is going to be a competitor. अभी हम रिसेंटली एशियन सोसाइटी में एस जयशंकर जी का एक स्पीच था, उन्होंने एड्रेस किया वहां पूरी तरीके से ऑडियंस को, और उन्होंने बोला कि जो इंडिया और चाइना का पैरेलल राइज हो रहा है, इसकी वजह से दुनिया कुछ नई तरीके की प्रॉब्लम्स फेस करने वाली है। तो Chinese people are also suggesting Chinese government कि आपको लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए rather than focusing on short term gains, और ऐसी चीजों से दूर भागना चाहिए जो किसी भी तरीके से चाइना की ग्लोबल पोजीशन को इंपैक्ट कर सकते हैं या फिर हार्म कर सकते हैं। मूविंग ऑन, थर्ड जो सेंटिमेंट है, उन्होंने बोला है कि थोड़ा सा कॉशियस रहने की जरूरत है हमें इंडिया को लेके, रेगुलेटेड अप्रोच रखने की जरूरत है, और किसी भी तरीके से जो फ्री मार्केट इकोनॉमी का जो ब्लाइंड फेथ है, वैसे आप कम्युनिस्ट हो लेकिन फ्री मार्केट इकोनॉमी पे जो ब्लाइंड फेथ आप कर रहे हो कि इकोनॉमिकली आप ग्रो कर पाओगे by continuously focusing on the export, by continuous investment, उसको थोड़ा सा रेगुलेटेड अप्रोच पे जाओ, थोड़ा कॉशियस अप्रोच अपनाओ, जिसे लॉन्ग टर्म में जियोपॉलिटिकल लॉसेस देखने को ना मिले चाइना को, राइट। इस चीज का ias में आपको क्लियर हो चुका होगा कि Chinese perspective, Chinese audience, Chinese population क्या डिमांड कर रही है फ्रॉम the Chinese government. साथ के साथ ये जो हॉस्टिलिटी है टुवर्ड्स इंडिया, कहीं ना कहीं ये जो हॉस्टिलिटी है कि क्यों हमें चाइनीज इन्वेस्टमेंट को रोकना चाहिए इंडिया में जाने से, क्यों हमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं करना चाहिए, उसका एक मेजर रीजन हमें यह देखने को मिल रहा है जो मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर रहा था कि अगर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होता है या चाइना इन्वेस्ट करता है इंडिया के अंदर, तो इंडिया को हम वो स्ट्रेंथन कर रहा है, उसकी इंडस्ट्रियल कैपेबिलिटीज को स्ट्रेंथन कर रहा है, और ये उसकी स्ट्रेंथनिंग इंडस्ट्रियल कैपेसिटीज इवेंचुअली उसे यूएस के और ज्यादा क्लोज ले जाएंगी। क्योंकि जब इंडिया टेक्नोलॉजिकली ग्रो करेगा तो आप एक ऑल्टरनेटिव प्रोवाइड कर रहे हो चाइना के अलावा जहां मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन सेंटर खोला जा सके। रिसेंटली अभी एक ORF discussion panel के अंदर जयशंकर जी ने एक और बात करी कि हमें प्रोडक्शंस को डेमोक्रेटाइज करने की जरूरत है। कोविड-19 के टाइम पे आपने देखा पूरी तरीके से manufacturing sector was confined in China, जिसकी वजह से जब चाइना के अंदर कोविड आया तो पूरी ग्लोबल सप्लाई चेन आपको इंपैक्ट होती हुई दिखी। इसका मतलब अगर मैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को उठा उठा के डिफरेंट रीजन्स में ले जाऊं तो वो केवल सही नहीं है, एक तो वो इक्विटेबल है, दूसरा वो स्मार्ट भी है कि कहीं ना कहीं आप ग्लोबल चैलेंजेस को बेटर तरीके से टैकल कर पाएंगे अगर किसी रीजन में कोई मेजर इशू राइज होता हुआ दिखता है, जैसे आपको कोविड-19 के टाइम पे दिखा था। लेकिन वो यही एस्पेक्ट इनका है कि अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो इंडिया के अंदर, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर रहे हो इंडिया के अंदर, तो आप कहीं ना कहीं इंडिया को कैपेबल बना रहे हो to align more and to get closer with the US, जो किसी भी तरीके से चाइनीज इंटरेस्ट को फुलफिल होने की बात नहीं करता है ग्लोबल ऑर्डर पर। दूसरी चीज, नेशनल इंटरेस्ट को हमें प्रोटेक्ट करना है। उन्होंने बोला देखो यार, इंडस्ट्रियल कैपेबिलिटीज तो आप कर सकते हो, लेकिन टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं करोगे। फॉर एग्जांपल उन्होंने बोला किसी भी तरीके से चाइनीज ईवी टेक्नोलॉजी को इंडिया नहीं जाने देना है, इंडिया तक हम अपनी जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स वाली टेक्नोलॉजी है उस तक उसको हम रीच नहीं करने देंगे। ऑल्दो आपको पता है कि एक बैटरी प्लांट सेटअप कर रखा है चाइना ने धोलेरा गुजरात के अंदर, तो ऐसा नहीं है इन्वेस्टमेंट नहीं है चाइना के, China is also important for India, almost $4 billion का इन्वेस्टमेंट आपको चाइना से भारत में देखने को मिल जाता है। तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं होना चाहिए, चाइना के इंटरेस्ट हर्ट नहीं होने चाहिए। इस लेवल पे अपनी इंडस्ट्रियल कैपेबिलिटीज को एक्सपोर्ट मत करो कि वो आपका रिप्लेसमेंट बन जाए, वो आपकी जगह लोग वहां इन्वेस्ट करना शुरू कर दें, क्योंकि वैसे भी अगर एक जनरल सेंटिमेंट देखा जाएगा ग्लोबली तो India is much more preferred over China cause of China's aggressive approach and cause of our humane approach. हम एक इक्विटेबल पर्सपेक्टिव में बिलीव करते हैं, जो हमने वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम पे भी दुनिया को शोकेस किया था। हम एक ग्लोबल साउथ की लीडरशिप की तरफ उभर रहे हैं और अगर इंडस्ट्रियल कैपेबिलिटीज चाइना से इंडिया की तरफ आती हुई दिखती हैं तो कहीं ना कहीं उसका नुकसान चाइना को लॉन्ग टर्म्स में जियोपॉलिटिकली और इकोनॉमिकली एज वेल देखने को मिल सकता है। मूविंग ऑन, अगर देखा जाए इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए कि हम ये समझ पाएंगे कि हमारा जो इकोनॉमिक रिलेशन है चाइना के साथ वो काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, जो ट्रेड इंबैलेंस शो करता है और कहीं ना कहीं पब्लिक सेंटिमेंट जो चाइना के अंदर है वो भी शिफ्ट करते हुए दिखते हैं हमें। हमें फ्यूचर इंटरेक्शंस इस तरीके से करने चाहिए according to the from the Chinese perspective, जिससे आप डोमेस्टिक परसेप्शंस को भी पिक्चर में ले पाओ और जियोपॉलिटिकल डायनामिक्स को भी कैलकुलेट कर पाओ। अब एक एस्पेक्ट जो मुझे डिस्कस करना है, इसमें इंडिया को क्या करना चाहिए। देखो यार, अगर चाइनीज इन्वेस्टमेंट कम होगा तो हमारे लिए तो अच्छा है, चाइनीज डिपेंडेंस कम बढ़ेगी। मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत और please production linked incentive scheme जैसी चीजों से हम अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी बढ़ाएंगे। लेकिन हमें यह बात भी याद रखनी चाहिए कि भारत के अंदर जो 30 सबसे बड़े स्टार्टअप्स हैं उसमें से 18 के अंदर चाइना ने इन्वेस्ट कर रखा है, चाहे वो ओला हो, चाहे वो बिग बास्केट हो, चाहे वो पेटीएम हो, चाहे वो जोमैटो हो। तो कहीं ना कहीं मेजर इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है आपको। मैंने अभी अभी बताया आपको बैटरी प्लांट पर्सपेक्टिव, आप बैटरी प्लांट का आपने बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रखा है ईवी पर्सपेक्टिव से इन गुजरात। उसके अलावा भी आपको मेजोरिटी ऑफ the businesses में चाइना इन्वेस्ट करता हुआ दिख जाता है, एफडीआई देता हुआ दिख जाता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आता हुआ दिखता है। एफडीआई की हमारी जो पॉलिसी है चाइना को लेके वो अभी तक हमने चेंज नहीं की है। बेसिकली जितने भी हमारे इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं, चाहे वो चाइना हो गया, चाहे वो पाकिस्तान हो गया, चाहे वो बांग्लादेश हो गया, जिन भी कंट्रीज से हम इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, अगर वो हमारे यहाँ फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वो ऑटोमेटिक रूट से नहीं जाएगा, वो हमेशा गवर्नमेंट अप्रूवल रूट से ही आपको आगे बढ़ता हुआ दिखेगा। तो कहीं ना कहीं हमें यह भी जरूरत है समझने की कि यार जो ट्रेड इंबैलेंस है तो कहीं ना कहीं जो सेंसिटिविटीज चाइना की जग रही हैं, जो परसेप्शन इंडियन मार्केट को लेकर बिगड़ रहा है, वो किसी ना काफी हद तक हमारे फेवर में भी काम कर सकता है। केवल चाइना को ही डीकपल करने की जरूरत नहीं है, हमें खुद को भी चाइनीज इकोनॉमी से डीकपल करने की जरूरत है, हमें खुद को भी चाइना के ऊपर इंपोर्ट डिपेंडेंस कम करने की जरूरत है। तो मैं अगर मेरा एनालिसिस आप देखोगे तो कहीं ना कहीं जो राइजिंग पब्लिक सेंटिमेंट है अगेंस्ट India in China, वो हमारे फेवर में भी काम कर सकता है। बस ये डिपेंड हम पे करता है कि किस तरीके से हम इसे एक नी जर्क रिएक्शन की तरह ना होने दें, हम ये ग्रेजुअल प्रोसेस बनाएं, किस तरीके से हम अपनी डोमेस्टिक कैपेबिलिटीज बढ़ाएं जिससे हमारा चाइना के ऊपर डिपेंडेंस कम होता हुआ दिखे। तो this was all about the public sentiment in China. This was all about the economic aspects which are related to the public perceptions in China related to India. This was all about all from my end. Thank you so much guys and have a good day.